नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे सुपरस्टार Amitabh Bachchan के नाम से। दोस्तों, Amitabh Bachchan एक ऐसे अभिनेता हैं जिनकी जोड़ी कई एक्टर्स के साथ बन चुकी है, चाहे वह धर्मेंद्र, शशि कपूर, Vinod Khanna, विनोद मेहरा, शत्रुघ्न सिन्हा या फिर रणधीर कपूर हों। लेकिन एकमात्र उस समय के हीरो फिरोज खान ही है जिसकी जोड़ी अमिताभ के साथ दो बार बनते बनते रह गई। Amitabh Bachchan और firoz khan ने हमेशा एक दूसरे का सम्मान किया और एक दूसरे के काम की इज्जत भी की। बस संयोग ही रहा कि वे कभी साथ में काम नहीं कर पाए। जिन फिल्मों में इन दोनों की जोड़ी बनते बनते रह गई वह थी कुर्बानी और Dayavan. फिल्म कुर्बानी में Amitabh Bachchan कैसे काम नहीं कर पाए, इस बात का जिक्र हम हमारे पुराने वीडियो में कर चुके हैं, जो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं फिल्म Dayavan की। फिल्म Dayavan बनने की कहानी भी काफ़ी दिलचस्प है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, साल 1983 में फिल्म पल्लवी अनुपल्लवी में अनिल कपूर को लेकर बतौर निर्देशक अपना करियर शुरू करने वाले Mani Ratnam ने इसके बाद में एक से बढ़कर एक फिल्में बनाई। कन्नड़ में बनी अनिल कपूर की इस फिल्म ने Mani Ratnam का नाम एकदम चर्चा में ला दिया। अगली फिल्म उन्होंने मलयालम में बनाई और फिर शुरू हुआ उनका तमिल सिनेमा का शानदार सफ़र। साउथ के सुपरस्टार अभिनेता kamal hasan और Mani Ratnam की प्रतिभा का संगम 1987 में रिलीज़ हुई फिल्म नायकन में हुआ। फिल्म नायकन के निर्माता थे जी वेंकटेश्वरन। फिल्म की कहानी खुद Mani Ratnam ने लिखी थी और डायरेक्टर भी वे खुद ही थे। kamal hasan उन दिनों अपने करियर के टॉप पर थे। दोस्तों, उस ज़माने में न तो सैटेलाइट चैनल थे, न मोबाइल और न ही इंटरनेट। यहाँ तक कि फिल्म की दूसरी भाषाओं की फिल्मों के वीएचएस या पायरेटेड कॉपी तक देश के एक हिस्से से दूसरे हिस्से पहुँचने में हफ्तों लग जाया करते थे। लेकिन फिल्म नायकन की कहानी ने पूरे देश में हंगामा मचा दिया। फिल्म ने साउथ में जो डंका बजाया तो हिंदी सिनेमा के बड़े-बड़े दिग्गज इस फिल्म का रीमेक बनाने के लिए एक्साइटेड हो गए। फिल्म Dayavan इसी फिल्म नायकन का हिंदी रीमेक है। फिल्म Dayavan का अमिताभ कनेक्शन ये है कि मूल फिल्म नायकन के हिंदी रीमेक राइट्स खरीदने के लिए तीन लोग उन दिनों भागदौड़ कर रहे थे। Amitabh Bachchan का ये वो समय था जब वे राजनीति में अपने हाथ झुलसाकर वापस मुंबई लौट आए थे। फिल्में उनके पास कुछ थी। उनका ज़्यादातर वक्त अपने बंगले प्रतीक्षा में डायरेक्टर्स की प्रतीक्षा करने में निकल जाया करता था।
एक दिन उनके पास में फिरोज खान का फ़ोन आया। Amitabh Bachchan तुरंत भागकर फिरोज खान से मिलने गए भी सही। तब तक फिरोज खान ने फिल्म नायकन के हिंदी रीमेक राइट्स उस वक्त के हिसाब से बहुत बड़ी रकम चुकाकर खरीद लिए थे। हालांकि Amitabh Bachchan को लेकर टीनू आनंद इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते थे। उनकी फिल्म शहंशाह रिलीज़ हो चुकी थी और टीनू आनंद ने फिल्म के तमिल वर्जन नायकन में भी एक खास रोल प्ले किया था, इसलिए टीनू आनंद भी इस फिल्म को लेकर काफ़ी उत्साहित थे। फिरोज खान और टीनू आनंद के अलावा जो तीसरी शख्सियत इस फिल्म के रीमेक के कंपटीशन में शामिल थी वह थे अभिनेता जितेंद्र। जब बाकी दो पार्टियां रीमेक राइट्स के लिए सौदेबाजी कर रही थी, फिरोज खान ने अपने शाही अंदाज में इस कंपटीशन में एंट्री मारी और 10 लाख रुपए का एक चेक नायकन के प्रोड्यूसर जी वेंकटेश्वरन को पकड़ा दिया। फिरोज खान का बड़ा मन था कि इस फिल्म में एक बार फिर Amitabh Bachchan डॉन का किरदार करें और इस फिल्म में फिरोज खान खुद बनेंगे उनके लंगोटिया यार यानी शंकर। लेकिन किस्मत का संयोग देखिए कि तभी Vinod Khanna का फ़ोन फिरोज खान के पास आ गया। Vinod Khanna उस समय अमेरिका से ओशो का आश्रम छोड़कर लौट आए थे और अच्छे रोल की तलाश में थे। फिरोज खान की फिल्म कुर्बानी में Vinod Khanna ने आखिरी वक्त में काम करने के लिए हाँ करके उन्हें परेशानी से बचाया था। इस बार बारी फिरोज खान की थी दोस्ती का कर्ज निभाने की, और इस चक्कर में Amitabh Bachchan फिल्म से आउट हो गए। दोस्तों, ये तो सभी जानते हैं कि फिल्म Dayavan की चर्चा फिल्म में madhuri dixit और Vinod Khanna पर फिल्माए गए एक गाने को लेकर खूब होती रही। madhuri dixit तब स्टार नहीं बनी थी और ये फिल्म उनकी फिल्म तेजाब से भी पहले की फिल्म थी। दिलचस्प बात यह है कि Vinod Khanna की पत्नी का रोल फिल्म Dayavan में करने के बाद madhuri dixit ने Vinod Khanna के बेटे अक्षय खन्ना की हीरोइन के तौर पर भी काम किया। ऐसा काम उनसे पहले हेमा मालिनी ने राज कपूर और रणधीर कपूर के साथ सपनों का सौदागर और हाथ की सफाई में किया था। और श्रीदेवी ने भी धर्मेंद्र और सनी देओल के साथ बतौर हीरोइन चालबाज और नाकाबंदी में भी काम किया था। फिल्म Dayavan से श्रीदेवी का नाता भी बनते बनते बस रह गया। फिरोज खान ने जब Amitabh Bachchan को फिल्म में लीड रोल देने की पेशकश की थी तो उनके साथ हीरोइन के लिए बोनी कपूर ने श्रीदेवी के नाम की सिफारिश कर दी थी। लेकिन जब Amitabh Bachchan की जगह फिल्म में Vinod Khanna आ गए तो हीरोइन भी श्रीदेवी नहीं रही। दोस्तों, यह फिरोज खान की बनाई एकमात्र फिल्म है जिसमें उन्होंने सेकंड लीड रोल प्ले किया था। दोस्तों, फिल्म Dayavan में Amrish Puri का एक छोटा सा कैरेक्टर है। हालांकि Amrish Puri इस तरह के छोटे विलेन के कैरेक्टर नहीं करते हैं, लेकिन फिरोज खान के कहने पर उन्होंने ऐसा रोल भी कर लिया। फिल्म Dayavan में आलोकनाथ करीम बाबा के कैरेक्टर रोल में दिखाई दिए थे, लेकिन आलोकनाथ दरअसल उम्र में Vinod Khanna और फिरोज खान दोनों से छोटे हैं। फिरोज खान ने अपनी लाइफ में हॉलीवुड की फिल्म गॉडफादर से प्रेरित होकर दो फिल्में बनाई, एक थी धर्मात्मा और दूसरी थी Dayavan.
Dayavan एक ऐसी फिल्म रही जिसकी शूटिंग दो महीने में कंप्लीट कर दी गई थी और फिल्म एक शेड्यूल में ही पूरी कर दी गई। दोस्तों, साल 1988 में Aditya Pancholi को दो लेजेंड फिल्म अभिनेता कम निर्माताओं ने अपनी फिल्म के लिए साइन किया था। एक तो फिरोज खान ने फिल्म Dayavan के लिए और दूसरा देव आनंद ने फिल्म अव्वल नंबर के लिए। हालांकि फिरोज खान ने chanki pandey को भी फिल्म के लिए साइनिंग अमाउंट तक दे दिया था, लेकिन फिर ये रोल अभिनेता जैनेन्द्र द्वारा निभाया गया था। दोस्तों, फिल्म Dayavan के म्यूजिक की बात की जाए तो यह फिल्म के रिलीज से पहले ही काफ़ी चर्चा में आ चुका था। अपने favourite music composer Kalyan ji Anand ji की बजाय इस बार firoz khan ने लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी पर दांव खेला था। दोस्तों, गज़लों को ऑटो रिक्शा और टेम्पो तक पहुंचा देने वाले पंकज उधास का फिल्म नाम में गाया गाना चिट्ठी आई है उन दिनों काफ़ी मशहूर हो चुका था और फिल्म Dayavan में उनके हिस्से आया फिल्म का सबसे बड़ा हिट गाना आज फिर तुम पर प्यार आया है। फिल्म Dayavan से सिक्किम के रहने वाले जोली मुखर्जी को भी अपना पहला बड़ा ब्रेक मिला। ये वही जोली मुखर्जी हैं जिन्होंने चांदनी और मेरी चांदनी गाना गाकर भी काफ़ी शोहरत बटोरी थी। दोस्तों, जिंगल गाने वाले जोली उन दिनों फ्लाइट सर्विसेज वाली कंपनी की ऑन फ्लाइट सर्विस के लिए काम करते थे और मशहूर गायक हरिहरन के कई गानों का म्यूजिक भी जोली ने अरेंज उस समय तक किया था। फिल्म Dayavan के सेट पर वह किसी से मिलने पहुंचे तो उनका परिचय फिरोज खान से हुआ। फिरोज खान को जब पता चला कि जोली गाते बहुत अच्छा है तो उन्होंने जोली से इंदिवर का लिखा चाहे मेरी जान तू ले ले गाना सुनाने को कहा। जोली ने गाना गाया तो firoz khan को गाना बहुत अच्छा लगा और Dayavan जोली के करियर की बतौर सिंगर डेब्यू फिल्म बन गई। दोस्तों, गाना और भी खास तब बन गया जब फिल्म बाहुबली में शिवगामी देवी बनी राम्या कृष्णन ने इस गाने पर दबाकर डांस किया था। दोस्तों, साल 1988 में रिलीज़ हुई Dayavan में Vinod Khanna और madhuri dixit दोनों के अभिनय की खूब तारीफ हुई थी। सिनेमेटोग्राफर कमल बोस ने भी कमाल का कैमरा वर्क किया था। बस ये फिल्म firoz khan की अपनी स्टाइल के तेज़ रफ्तार वाले सिनेमा से कदम ताल नहीं कर पाई। हालांकि बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने काफ़ी अच्छा पैसा कमाया, लेकिन ये फिल्म firoz khan की बतौर निर्देशक इससे पहले की फिल्मों धर्मात्मा, कुर्बानी और जाबाज के आगे कमज़ोर रही। लेकिन जब यह फिल्म रिलीज़ हुई थी तो इसने इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था। हालांकि kamal hasan को ये फिल्म खास पसंद नहीं आई थी। दोस्तों, मुंबई में जितना शानदार प्रीमियर Dayavan का हुआ है उतना शायद ही किसी फिल्म का हो पाया था। फिल्म Dayavan के प्रीमियर में खास मेहमान थे Vinod Khanna के पिता कृष्णचंद्र खन्ना। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।